नमस्कार दोस्तों, एक खबर मीडिया में हूँ देव शर्मा. आज हम आपको एक ऐसे भक्त की कहानी सुनाने जा रहे हैं, जिनकी आस्था और भक्ती ने सभी को हैरान कर दिया है. मद्य प्रदेश के रिवा जिले के निवासी कृष्ण कुमार पांडेय ने अपने शरीर पर बागेश्वर धाम के प्रती अपनी अटूट श्रद्धा को व्यक्त करने का एक अनोखा तरीका अपनाया है. उन्होंने अपनी चाती पर दोनों तरफ बागेश्वर धाम के महाराज धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री का टैटू गुदवाया है और गले के पास जैश्री राम लिखवाया है. कृष्ण कुमार पांडेय पिछले तीन वर्षों से बागेश्वर धाम के प्रती अपनी भक्ती निभा रहे हैं. उनका कहना है कि उन्हें अब तक महाराज धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री जी से मिलने का अफसर नहीं मिला, लेकिन उनका मानना है कि गुरुजी का आशिरवाद सदयव उनके साथ है. कृष्ण कुमार ने अपनी भक्ती को और भी द्रिल बनाने के लिए 10 सितंबर को बागेश्वर धाम की यात्रा की योजना बनाई है. उन्होंने बताया कि उन्होंने मुंबई से अपनी अर्जी लगाई थी और संतों ने उन्हें आश्वस्त किया कि उनकी अर्जी स्वीक्रित हो चुकी है. यह अनूठी भक्ती और समर्पन वास्तव में प्रेवना दायक है. रिवा जिले में कृष्ण कुमार पांडेय का ये कदम चर्चा का विश्य बन चुका है और उनकी इस यात्रा का सभी को बेसबरी से इंतजार है. यदि आप भी कृष्ण कुमार पांडेय से जुरना चाहते हैं और उनके साथ बागेश्वर धाम की यात्रा करना चाहते हैं तो आप उन्हें सीधे संपर्क कर सकते हैं उनका मोबाइल नंबर है 9109556187 तो दोस्तों आस्था और श्रद्धा की इस अनोखी कहानी को आप सभी के बीच साजा करते हुए हमें गर्व हो रहा है ऐसी ही और भी प्रेणादायक कहानियों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ धन्यवाद जिसे हो वे वही जाने ये कैसी बीमारी है ये कैसी बीमारी है ओ देश मेरे तेरी शान पसंद के कोई दन है क्या तेरी धूल से बढ़के जान भी दे देंगे हम अपनी जंग अभी है जारी नहीं हटेंगे पीछे हर घिजपूरी है तैयारी करम तयागू मरम तयागू दे न मुझ में बल न बुद्धी है मैं निर्बल हूँ मैं तो अग्यान मैं तुमसे विन्ती करता हूँ मेरी सुन लो बज रंग बलवा